इसी 2017 में हम लोग ने गलोबल सब्मिट की थी और उस गलोबल सब्मिट में 210 M.E.U. हुए थे और इस 9-10 मैने के अंदर 95 M.E.U. में जमीन पे धर्ती पे काम हो रहे जिसमें टेक्स्टराइल सेंट के सेक्टर में फूर पोसेसिंग के सेक्टर में सिमेंट कमपनी के सेक्टर मे और इसलिए हमारा जार्खंट से हमारे बच्चे बच्चिया 8,000, 9,000, 10,000 के लिए दूसरे राज में ना जाए इसकी चिंता करते हुए हमने डेक्स्टाइल पॉलिसी अच्छी बराई अब डेस, दुनिया के जितने भी गार्णेंट के चिक्रत में काम करने वाले सब का जार्खंट में काम शुरू हो गया और आने वाले दो बर्ष के अंदर जार्खंट के जो हमारे गरीब परिवार के बच्चे बच्चिया उनको दो लाग टेक्स्टाइल सेक्टर में सिर्फ एक सक्टर में रोजगार देने का काूँ लेकिन इस रोयल्टी खाकर इस राज की बेरोजगारी और गरीबी समाफ्त नहीं हो जब तक की या भेलू एड़ प्लांट पावर प्लांट इस्टील प्लांट की अब नियू ने रखी जाएगी तरब तक गरीबी और बेरोजगारी समाफ्त नहीं हो सकती और इसके लिए हम लोग ने माइनिंग गलोबल सिमिट इसके साथ साथ ही कि जो माइन्स में एकुविमेंट्स लगते हैं मसीन वो मेनिफेक्चर भी जारखंड की धरती में हो राची में क्योंकि चप्तिस गार उरिशा के माइनिंग सेक्टर है यहां बड़े-बड़े मसीन कोई लाउत खानान में लगते हैं वो मेनिफेक्चर सेक्टर भी जारखंड की धरती में लगे ताकि हमारे जारखंड के नौजवान को रोजगार में लगते हैं उनको सिच्छित करने कोसल भिकास दे कर कमल बनाना चादर बनाना तौलिया बनाना इसके साथ साथ मदू मक्गी साथ बनाना यह सारे काम हमारी सरकार आने वाले समय में करेगी और दो हजार बाइस तक जारखंड में कोई बीपिल कार्ट धारी ना रहे